और देखिए केवल एक मिनट के अंदर यहाँ पे जो हमारी website है वो कम्प्लीटली एआई ने बना के तैयार कर दी है। मोबाइल के ऊपर भी चेक कर सकते हैं और यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। स्टोर आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। ये मैंने अभी एक बेनिफिट्स ऑफ एआई के ऊपर एक आर्टिकल एआई से लिखवाया था तो वो भी आपको यहाँ पे दिखने लग गया है। हमारी जो प्राइवेसी पॉलिसी है वो आ गई, टर्म्स एंड कंडीशंस ये आ गए और जो कॉन्टैक्ट अस पेज है वो यहाँ पे आ गया है और होम पेज यहाँ पे आ गया है। अगर हर रोज कुछ नया सीखने की प्रचंड इच्छा रखते हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा लेना और ऑल पर क्लिक कर देना। आपके हिसाब से एक website बनाने में कितना टाइम लगता होगा? एक दिन, दो दिन, एक घंटा या आधा घंटा या एक मिनट? जी हाँ, इस वीडियो में एक ऐसा तरीका आपको बताने वाला हूँ एआई की मदद से आप कैसे सिर्फ एक मिनट के अंदर एक website बना सकते हैं। सुनने में तो ये मजाक लग रहा होगा, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको वाकई में यकीन हो जाएगा कि कैसे आप सिर्फ एक मिनट के अंदर बिना कोई कोडिंग करे, बिना कोई web designing स्किल्स के एक website बना सकते हैं। अगर आप अपने बिजनेस के लिए या किसी भी चीज़ के लिए एक website बना रहे हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखना। तो विदाउट कोडिंग और नॉलेज website बनाने के लिए आपको ज़रूरत है एक AI website builder की, और हम आ गए हैं उसी website builder पर। ये है होस्टिंगर का एक AI website builder, जिससे आप एक मिनट के अंदर या उससे भी कम समय में एक website डिज़ाइन कर पाएंगे। तो पहले ट्राई करते हैं। यहाँ पे ट्राई फॉर फ्री का ऑप्शन है और देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें आप देखेंगे, ऑटोमेटेड website डेवलपमेंट है, एआई पावर्ड कंटेंट क्रिएशन का ऑप्शन है और thirty days money back guarantee है। तो उस पर बाद में आएंगे कि कैसे करना है, क्या करना है। पहले ट्राई करते हैं कि ये बना पाता है कि नहीं बना पाता, हमने जो चैलेंज लिया है उसको एक्सेप्ट कर पाता है कि नहीं। सो ट्राई फॉर फ्री पे हम क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप देखेंगे आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा, let's A I create you website in a minute. यही बोल रहा है, मैं नहीं बोल रहा हूँ, यही बोल रहा है कि एक मिनट में बनेगी। सो यहाँ पे क्रिएट विद ए आई पे हम क्लिक करेंगे। अब देखो यहाँ सिर्फ हमें इसको तीन चीज़ें देनी है और ये तीन चीज़ों के माध्यम से हमारी website को बना देगा। अब देखो यहाँ पे सबसे ऊपर आपको डालना है ब्रांड नेम, फिर उसके बाद यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है website का टाइप और नीचे आपको छोटा सा एक डिस्क्रिप्शन देना है आपकी website के बारे में। हम चलो ये भी हम चैट जीपीटी से कराते हैं, यानी ये भी हम एआई से कराते हैं कि हमें ब्रांड नेम भी दे दे बढ़िया सा और हमारे लिए डिस्क्रिप्शन भी लिख दे। तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा suggest me a brand name for my online store and describe my project और brand in a few sentence, और यहाँ से मैंने इसको सबमिट कर दिया। तो देखो चैट जीपीटी ने क्या किया कि मुझे मेरे ब्रांड का नाम दे दिया टेक हाइव, और यहाँ पे ब्रांड के बारे में एक छोटी सी उसने इन्फॉर्मेशन मुझे दे दी है। सो, पहले तो मैं ये ब्रांड नेम यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, तो मेरा कंप्यूटर स्टोर है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देखो आपको किस तरह का बनाना है, ऑनलाइन स्टोर बनाना है, पोर्टफोलियो बनाना है, बिजनेस शोकेस बनाना है। तो यहाँ से मैं बिजनेस शोकेस बनाता हूँ और इसके बाद में जो अबाउट अस डिस्क्रिप्शन आई है इसको मैं यहाँ से इस पर पेस्ट कर दूँगा।
और यहाँ से सिंपल अब क्या करना है, आपको क्रिएट website पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट website पे क्लिक करोगे तो देखो यहाँ एआई आपके लिए कंटेंट जनरेट कर रहा है, आपके website का डिज़ाइन बना रहा है, आपके लिए मैचिंग पिक्चर्स ला रहा है, कलर्स लेके आ रहा है, बहुत सारी चीज़ें लेके आ रहा है। और अब एक मिनट का टाइमर लगा लो और देखो कि ये website वाकई में एक मिनट में बन पाता है कि नहीं, मैं पॉज नहीं कर रहा हूँ। और देखिए केवल एक मिनट के अंदर यहाँ पे जो हमारी website है वो कम्प्लीटली एआई ने बना के तैयार कर दी है। यहाँ पे आप देखो welcome to take hive लिखा हुआ आ रहा है, नीचे आप देखोगे कि जो पिक्चर है वो भी लगा दी है, website का कलर आप देख सकते हो, बाकी सारी चीज़ें जो आप यहाँ पे देख रहे हो वो कंप्लीट एआई ने बना दी है। ऊपर से लेके नीचे तक आप website का पूरा लुक देख सकते हो। यहाँ पे अबाउट अस पेज है, कॉन्टैक्ट अस पेज है और साथ में यहाँ पे देखो तीन यहाँ पे मुझे टेम्पलेट्स और मिलते हैं। तो ये जो आप देख रहे हो ये पहला टेम्पलेट है। मैं सेकंड टेम्पलेट पे क्लिक करूंगा तो कुछ इस तरह का डिज़ाइन आ जाएगा, ये देखो। और इसके बाद थर्ड टेम्पलेट पे मैं क्लिक करूंगा तो कुछ इस तरह का डिज़ाइन मुझे मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे स्टाइल का ऑप्शन दिखता है, स्टाइल पे जाके आप यहाँ से अपने फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हो। तो यहाँ से जैसे अगर मैं ये फ़ॉन्ट चेंज करूँगा तो आपको इस तरह का फ़ॉन्ट दिखाई देने लग जाएगा। यहाँ से आप अपने कलर पैलेट में से कलर्स ले सकते हो, तो आप अपने हिसाब से जो कलर चाहो वो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो जो आपके ब्रांड को डिस्क्राइब करता हो। तो देखो यहाँ पे ये कलर मैंने ले लिया। इसके साथ में यहाँ पे आपको पेजेस का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आप अपने अलग-अलग जो पेजेस हैं उनको भी ऐड करा सकते हैं या पुराने पेज को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। सेटिंग का ऑप्शन में पेज से रिलेटेड और सेटिंग आपको मिल जाएगी, जैसे पेज का यहाँ पे यूआरएल दिख जाएगा, आप नेविगेट करने के लिए यहाँ से नाम वगैरह पेज का चेंज कर सकते हैं और यहाँ से चाहें तो पेज को हाइड कर सकते हैं। जैसे मैं हाइड कर देता हूँ अबाउट वाले पेज को, तो यहाँ पे आपको जो अबाउट वाला पेज है वो दिखाई नहीं देगा। अब देखो इतनी सेटिंग तो हो गई, एक मिनट के अंदर ये सारी चीज़ें हो गई। अब आगे की जो सेटिंग्स है थोड़ी बहुत जो बची हैं उनको करने के लिए यहाँ से आपको कंटिन्यू करना है। जैसे अगर आपको अपने website के लिए डोमेन या होस्टिंग परचेज करनी है या website को लाइव करना है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट प्लान का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे आपके जो AI builder है होस्टिंगर का, उसके लिए प्लान आपको दिख जाएंगे, जिसमें आप यहाँ पे आप देख रहे हो कि 149 पर मंथ में भी आप अपनी website को रन कर सकते हो, जिसके अंदर ये कुछ बेनिफिट्स हैं, ये आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। अब प्लान को लेने के लिए आपको यहाँ पे इसे ऐड टू कार्ट करना पड़ेगा। जैसे आप ऐड टू कार्ट करोगे तो आप इसके कार्ट वाले पेज पे पहुंच जाओगे। तो देखो कार्ट के पेज पर हम आ गए हैं। यहाँ पे आपको अलग-अलग तरह के प्लान मिल जाएंगे। जैसे अभी जैसे मैं बात कर रहा था कि 149 का प्लान है, 48 महीने के लिए यानी 4 साल के लिए है। और यहाँ पे देखो मेरे को एक बेनिफिट और मिल रहा है कि मुझे एक फ्री डोमेन मिलेगा एक साल के लिए, जिसकी कॉस्ट अराउंड 600 या 700 के आसपास रहेगी। यहाँ से आप अकाउंट बनाने के लिए इस पर लॉगिन कर सकते हैं, अपने गूगल से कर सकते हैं या फेसबुक से कर सकते हैं। नीचे आपको पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे आपको इन टोटल जो 48 महीने का है प्लान वो आपको दिखाई देगा चौरासी सौ उनतालीस रुपये का, यानी eight four three nine rupees का। अब इस पर और फ़ायदा आप कैसे ले सकते हो, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो मैंने लिंक दिया है अगर वहाँ से क्लिक करके जाते हो और यहाँ पे कूपन कोड एंटर करते हो my bigguide, तो आपको टेन परसेंट का यहाँ पे और फ़ायदा मिल जाएगा। तो देखो अभी ये जो प्लान है जो आपको चौरासी सौ रुपये का पड़ रहा था, उसमें लगभग नौ सौ रुपये का आपको फ़ायदा मिल जाएगा और ये प्लान आपको पड़ जाएगा पचहत्तर सौ रुपये का। यानी पचहत्तर सौ रुपये में आप चार साल के लिए website चला सकते हो। तो आप यहाँ से यूपीआई, पेटीएम, नेट बैंकिंग कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ से मैं नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ से पेमेंट के लिए मैं आगे बढ़ता हूँ। पेमेंट करके फिर बताता हूँ आपको क्या करना है। ओके, तो अभी हमने पेमेंट कर दिया है और पेमेंट करने के बाद देखिए ये कुछ ऐसा पेज हमारे सामने ओपन हो गया है। यहाँ से हम स्टार्ट now पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमसे पूछा जाएगा क्रिएट अ न्यू website या माइग्रेट माई website. तो हम नई website क्रिएट कर रहे हैं इसलिए यहाँ से इसे हम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म का ऑप्शन आ जाता है कि आप होस्टिंगर बिल्डर विद एआई को सेलेक्ट करना चाहते हैं या फिर आप वर्डप्रेस प्लेटफॉर्म को सेलेक्ट करेंगे। तो अभी हम काम कर रहे थे होस्टिंगर के एआई के साथ में, तो हम इसी के साथ में जाएंगे सेलेक्ट होस्टिंगर बिल्डर पे एंड यहाँ पे हम अपना जो फ्री डोमेन है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। अब डोमेन को क्लेम हम बाद में भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको अभी ही डोमेन क्लेम करना है। आप जिस website पे काम कर रहे थे पहले उस पर काम कर लीजिए, नहीं पसंद आता है दूसरा बनाइए, नहीं पसंद आता है तीसरा बनाइए, चौथा बनाइए, जितना आपको बनाना उतना बनाइए। जब फाइनल हो जाए उसके बाद आपको डोमेन को website के साथ में अटैच करना है, वो भी बहुत आसान है, वो मैं बता दूंगा। फिलहाल के लिए आपको एक फ्री डोमेन मिला है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिलता है चूज अ डोमेन लेटर, यानी डोमेन को आप बाद में भी चूज कर सकते हैं। फिलहाल जो website डिजाइन कर रहे थे उस पर काम करते हैं। तो यहाँ से हम इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आपकी वही website आ जाएगी जिस पे आप काम कर रहे थे। यहाँ पे अब देखो जैसे आपने प्लान को परचेज किया वैसे यहाँ पे देखो एलिमेंट का ऑप्शन और ओपन हो गया है, जिसमें text, button, image, gallery, video, shape, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं। और यहाँ पे जो आपका जो एलिमेंट है, जो सेक्शंस हैं, आप उनको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके आप अपनी इमेज को एडिट कर सकते हैं या चेंज कर सकते हैं, ठीक है, डुप्लीकेट बना सकते हैं। और यहाँ मोर पे जाके आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अब जैसे यहाँ से एडिट इमेज का ऑप्शन है, आप यहाँ से अपनी इमेज को रिप्लेस करा सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो देखो यहाँ पे और भी बहुत सारे इमेजेस आ जाएंगे। अब आपको कोई इमेज सेलेक्ट करना है, जैसे कंप्यूटर का, जैसे मेरी कंप्यूटर की शॉप है तो मैं यहाँ पे कंप्यूटर का कोई और इमेज सर्च करूँगा। तो देखिए फ्री इमेज वाले सेक्शन में बहुत सारे इमेज आ जाएंगे। अब मेरे को ना ये मान लीजिए ये वाला जो इमेज है ये सेलेक्ट करके वहाँ पे लगाना है, तो मैं इसको क्लिक करूँगा एंड ऐड टू पेज पे क्लिक कर दूंगा। तो देखो उस इमेज की जगह ये इमेज यहाँ पे आ गया है और यहाँ से मैं थोड़ा सा इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकता हूँ। देखो कहीं भी उठा के आप रख सकते हो, यही आज़ादी है इस AI website builder की। सो इस तरह से मैंने इसे रख लिया है। अब आप नीचे चलोगे तो नीचे यहाँ पे आपको एक इमेज और मिल जाता है, तो आप यहाँ से सेलेक्ट करके इसको भी एडिट करा सकते हो। इसका यहाँ से आपको स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है, एक्शन का ऑप्शन मिल जाता है कि क्लिक करने के बाद आप क्या देखोगे। यहाँ पे देखो एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये एनिमेट होके दिखा देगा कि website पे ये किस तरह से आएगा। सो इमेज पे जाके इस इमेज को भी हम थोड़ा सा रिप्लेस कर लेते हैं। यहाँ भी हम कंप्यूटर डालेंगे, एंटर करेंगे।
और यहाँ से कोई और अच्छा सा इमेज हम ढूंढ लेते हैं, जैसे ये वाला, ठीक है। और यहाँ से इसे ऐड टू पेज करा देते हैं। तो देखो ये इस तरह से आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब देखो यहाँ पे ये जो सेक्शन है आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। तो यहाँ से एडिट सेक्शन पे आप जाओगे, यहाँ पे आपको इमेज का ऑप्शन यहाँ भी आपको दिख जाएगा, कलर का ऑप्शन दिखेगा। आप यहाँ से सेक्शन कलर को अपने हिसाब से जैसे चाहो वैसे। बहुत सारे लोगों को ना वाइट बैकग्राउंड में वेबसाइट्स बहुत अच्छे लगते हैं, वाइट और ग्रे में, तो वैसे भी आप रख सकते हो। सो मैंने यहाँ से वाइट बैकग्राउंड लिया है। देखो ये सेक्शन अब और अच्छा लगने लग गया है। इस सेक्शन को भी आप move up and move down करा सकते हो। इसी तरह से कोई भी टेक्स्ट आपको यहाँ से चेंज करना है तो कर सकते हो। स्टाइल के सेक्शन पे जाके आप एक ही बार में पूरे website के फॉन्ट को एक साथ में चेंज कर सकते हो, तो सारे फॉन्ट पूरे website पर एक साथ चेंज हो जाएंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें तो ऐसे हो गई। अब चलते हैं फुल एडिट मोड पर। अब देखो फुल एडिट मोड पर आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दिखेंगी, जैसे यहाँ पे डेस्कटॉप लेआउट मोड और यहाँ से मोबाइल व्यू। ठीक है ना, मोबाइल पे आपकी website कैसी दिखेगी। तो ये जो website है ये फुल रेस्पॉन्सिव website है। यहाँ से आप प्रीव्यू पे क्लिक करके अपना मोबाइल पर भी प्रीव्यू देख सकते हो इस website का। देखो इस तरह से ये आपके पेजेस यहाँ पे आपको दिखेंगे और ये आपकी जो website है ये दिखेगी। इसी तरह से डेस्कटॉप पे प्रीव्यू देखना है तो डेस्कटॉप का प्रीव्यू भी आपको यहाँ से दिख जाएगा। अब बैक टू एडिटर जाते हैं और यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको एलिमेंट ऐड करने का ऑप्शन दिखता है। इसके बाद पेज और नेविगेशन का ऑप्शन दिखता है। यहाँ से चाहो तो आप कोई भी एक पेज ऐड करा सकते हो सिंगल क्लिक के साथ में, और पेज का डिज़ाइन भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे मान लीजिए मुझे प्राइवेसी पेज यहाँ पे ऐड कराना है तो इस पर मैं क्लिक करूँगा, इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे कंपनी का नाम डाल दूंगा। तो जैसे मैं कंपनी का नाम डाल देता हूँ पीसी स्किल, और यहाँ से ऐड पेज पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखो ये प्राइवेसी पेज यहाँ पे आ चुका है और जिसमें कि हमारी कंपनी का नाम लिखा हुआ आ गया। ये पेज आपको यहाँ पे ऐड होके मिल जाएगा। इसी तरह से और पेज अगर आपको ऐड करने हैं जैसे refund policy, terms and conditions, तो क्लिक करो और यहाँ पे कंपनी का नाम डालो और यहाँ से ऐड पेज करा दो। सिंपल, वो पेज आपके मेन्यू के अंदर अपने आप से आ जाएगा। तो यहाँ पे इसके बाद आपको मिल जाता है website स्टाइल का ऑप्शन, जिसमें कुछ कलर्स दे रखे हैं। अगर किसी कलर को आपको किसी और कलर से चेंज करना है तो सिंपल उस कलर को सेलेक्ट करिए, यहाँ से सेलेक्ट करिए और यहाँ से आप उस कलर को बदल सकते हैं। जैसे इस कलर को मैं थोड़ा सा इस तरफ लाइट में ले जाऊँगा और यहाँ से सेलेक्ट करूँगा तो आप देखो ये कलर जहाँ जहाँ था वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। यहाँ पे आपको मिल जाता है ब्लॉग का ऑप्शन, तो इसी website के साथ में आप अपना ब्लॉग भी ऐड करा सकते हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट ब्लॉग पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए आपको ब्लॉग का ऑप्शन मिल जाएगा। अब देखो ये सबसे बढ़िया बात है कि आपने website भी डिज़ाइन कर ली और अपने website के लिए यहाँ पे आप ब्लॉग भी लिख सकते हैं।
यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपनी ब्लॉग पोस्ट को डिज़ाइन कर पाएंगे। यहाँ पे क्लिक करके आप अपने ब्लॉग पोस्ट का नाम लिख पाएंगे, नीचे आप इमेज लगा पाएंगे और उसके बाद में एक सेक्शन ये मिल जाता है पोस्ट कंटेंट का, और इससे भी आप एआई से लिखवा सकते हैं। तो यहाँ पे एक छोटा सा आपको डिस्क्रिप्शन देना है और एआई आपके लिए खुद ही टेक्स्ट जनरेट कर देगा। जैसे मैं यहाँ पे भी एआई से कुछ पूछता हूँ तो देखो यहाँ पे मैंने AI से कहा है कि मुझे बेनिफिट्स ऑफ एआई के बारे में एक आर्टिकल लिख के, तो यहाँ से जनरेट टेक्स्ट पे मैं क्लिक करूँगा और ये एआई मुझे एआई के जो बेनिफिट्स हैं वो उसके ऊपर एक आर्टिकल यहाँ पे लिख के दे देगा। देखो इस तरह से ये आर्टिकल यहाँ पे आ गया। अब और भी आपको यहाँ पे सेक्शन ऐड कराना है और भी एआई से कुछ लिखवाना है तो आप लिखवा सकते हो। ये इमेज भी आप चेंज कर सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे क्लिक करके आप इस तरह से इमेज सेक्शन पे या फ्री इमेजेस पे जाके ये इमेज भी बदल सकते हो। तो मैं यहाँ पे एआई लिख देता हूँ और उसके बाद एंटर करूँगा और यहाँ पे कोई भी एक इमेज जो आपको लगे कि आपके आर्टिकल से रिलेटेड है उसको सेलेक्ट कर लेंगे आप और यहाँ से ऐड टू पेज करा देंगे। और देखिए यहाँ से आप अपने आर्टिकल का जो टाइटल है उसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, इस जगह क्लिक करना है और यहाँ से जो पोस्ट टाइटल है उसको आप बदल के यहाँ से सेव करेंगे तो आपके जो पोस्ट का टाइटल है वो बदल जाएगा और ये सारी चीज़ें आपको यहाँ दिखाई देती रहेंगी। अगर आप ऑनलाइन स्टोर बना रहे हैं तो यहाँ पे ऐड स्टोर का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, जिसमें आप लगभग 500 प्रोडक्ट तक अपलोड करा सकते हो। सिंपल आपको ऐड स्टोर पे क्लिक करना है और इस तरह का एक स्टोर आपके website के साथ में कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ से आप अपने ऑनलाइन स्टोर को मैनेज कर सकते हो। यहाँ पे मैनेज प्रोडक्ट का ऑप्शन आपको दिख जाता है। यहाँ पे देखो हर प्रोडक्ट के सामने आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखता है, जिसमें पेज सेटिंग, एसईओ सेटिंग और एडिट प्रोडक्ट का ऑप्शन आपको दिखेगा। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे एडिट प्रोडक्ट पे, वैसे आपके सामने इस तरह का एक जो पेज है वो आ जाएगा, जिसमें आपको अपने ऑनलाइन स्टोर का नाम देना है। तो यहाँ पे भी हम पीसी स्किल टाइप कर देते हैं एंड यहाँ से कंटिन्यू करेंगे और यहाँ से देखिए ये अपने आप आपकी कंट्री और करेंसी को ले लेगा। इसे यहाँ से कंटिन्यू करेंगे और आपका जो ऑनलाइन स्टोर है वो आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ से सिंपल आपको क्या करना है, आपको प्रोडक्ट ऐड कराने हैं, ऑनलाइन पेमेंट मेथड आपको ऐड कराना है और यहाँ से कंपनी के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देनी है। तो प्रोडक्ट ऐड कराने के लिए सिंपल इस पर क्लिक करना है। अब आपका प्रोडक्ट किस तरह का है, फिजिकल है, डिजिटल है, डोनेशन का है, सर्विस है या अपॉइंटमेंट है, आप जो भी चाहें वो कर सकते हैं। तो फिजिकल प्रोडक्ट के लिए आपको सिंपल यहाँ पे क्लिक करना है, प्रोडक्ट की एक इमेज अपलोड करनी है। तो मैं यहाँ से एक इमेज अपलोड कर देता हूँ। तो जैसे मैं ये कीबोर्ड स्टिकर का एक इमेज है इसको अपलोड करूँगा इस तरह से। और देखिए यहाँ पे मैं प्रोडक्ट का जो टाइटल है वो एंटर कर दूंगा। सब टाइटल अगर आपको कुछ डालना है तो वो आप डाल सकते हैं और इसके बारे में डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल देता हूँ। इसके बाद में मैं यहाँ प्राइस डालूंगा। तो प्राइस मान लीजिए हंड्रेड रुपीज़ है, डिस्काउंट प्राइस फिफ्टी रुपीज़ है इसके बाद में आपको वेट यहाँ पे डाल देना है, तो मैं यहाँ पे लगभग वन के जी लिख देता हूँ। और यहाँ पे अगर आपको प्रोडक्ट की क्वांटिटी भी ट्रैक करानी है तो उस पर भी आपको क्लिक कर देना है, कितनी क्वांटिटी में है ये आपके पास, ये यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद इसे यहाँ से सिंपल सेव करा देना है। तो देखिए आपका जो प्रोडक्ट था वो यहाँ पे ऐड हो गया है। और अब आप क्या कर सकते हैं, आपको दोबारा से डैशबोर्ड पे जाना है और यहाँ से आपको पेमेंट मेथड को ऐड करा लेना है। पेमेंट मेथड के लिए यहाँ पे मैनुअल पेमेंट मेथड पे आपको क्लिक करना है, जिसमें आप सीओडी ऐड करा सकते हैं। तो मैनुअल पेमेंट के अंदर देखिए यहाँ पे इन्होंने दो ऑप्शन दिए हैं, कैश ऑन डिलीवरी भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं और इसके बाद यहाँ पे आप बैंक ट्रांसफ़र का ऑप्शन भी रख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप ऊपर देख रहे हैं कि एक पेमेंट गेटवे आपको मिल जाता है, जिसमें आप वीज़ा के माध्यम से, गूगल पे के माध्यम से पेमेंट ले सकते हैं। तो यहाँ से पहले आपको इस website के ऊपर अपना अकाउंट बनाना है और उसके बाद ये सारे जो पेमेंट मेथड हैं, यानी credit card, debit card, net banking, ये सारे आपके इसके साथ में कनेक्ट हो जाएंगे। तो चूंकि ये वीडियो हमारा वेबसाइट बिल्डिंग को लेके था, लेकिन फिर भी हमने इसमें ये सारी चीज़ें बता दी हैं। अब दोबारा से हम अपने website पे जाते हैं और उसे लाइव करके देखते हैं। तो यहाँ से हम एडिट website के ऑप्शन पे जाएंगे। देखिए यहाँ पे हमारा ब्लॉग भी आ गया, हमारा स्टोर भी आ गया, हमारा जो कंप्लीट website था वो भी आ गया। अब यहाँ पे सिंपल आपको गो लाइव के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ से इसे गो लाइव कर देना है। तो देखिए ये जो website है आपकी अभी इस यूआरएल पे लाइव होगी, यानी कि अभी हमने इसे डोमेन तो कनेक्ट नहीं किया है। अगर आप डोमेन कनेक्ट करना चाहते हैं तो सिंपल यहाँ पे कनेक्ट डोमेन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से अपना जो डोमेन है वो क्लेम कर लेना है। ये सारी प्रोसेस तब करनी है जब आपकी website कंप्लीट हो जाए, आप उसे संतुष्ट हो जाएं कि हाँ भाई अब मैं एक website को लाइव लेके जा सकता हूँ। तो यहाँ से इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको जो आपका डोमेन नेम है जो आपको फ्री में मिला है उसे सर्च करा लेना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पीसी स्किल india स्टोर, ठीक है, और मैं सर्च करके देखता हूँ। डॉट इन में ये डोमेन मुझे मिल गया है। अब थोड़ी सी प्रोसेसिंग मुझे करनी है, थोड़ा बहुत मुझे काम करना है। उसके बाद मैं यहाँ से रजिस्ट्रेशन को फिनिश कर दूंगा और ये डोमेन मेरे website के साथ में कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ से बैक टू hostinger builder पे मैं जाता हूँ। तो आप देख रहे हैं कि जो मेरी website है वो P C skill store dot in यहाँ पे आ चुकी है। अभी ये एक्टिव नहीं है क्योंकि डोमेन को एक्टिव करने के लिए होस्टिंगर को एक दो घंटे लग जाते हैं या चौबीस घंटे का भी समय लग सकता है। चौबीस घंटे बाद इसी डोमेन के ऊपर मेरी website लाइव हो जाएगी। प्रीव्यू चेक करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करके प्रीव्यू चेक कर सकते हैं, मोबाइल के ऊपर भी चेक कर सकते हैं और यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। स्टोर आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा, इस तरह से, और जो मैंने प्रोडक्ट ऐड कराया था देखिए वो यहाँ पे आपको इस जगह पे दिखाई देने लग जाएगा। यहाँ पे देखिए ऐड टू बैग का ऑप्शन भी आ गया है, क्वांटिटी के हिसाब से आप ऐड करा सकते हैं। देखिए ऐड टू बैग मैंने करा लिया और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये मेरा ब्लॉग आ गया है। ये मैंने अभी एक बेनिफिट्स ऑफ एआई के ऊपर एक आर्टिकल एआई से लिखवाया था तो वो भी आपको यहाँ पे दिखने लग गया है। हमारी जो प्राइवेसी पॉलिसी है वो आ गई, टर्म्स एंड कंडीशंस ये आ गए और जो कॉन्टैक्ट अस पेज है वो यहाँ पे आ गया है और होम पेज यहाँ पे आ गया है।
अगर आपको कुछ भी एडिटिंग करनी है तो आप यहाँ से बैक टू एडिटर पे जाके आराम से बहुत सारी चीज़ों को एडिट करा सकते हैं। यहाँ पे देखो कुछ एआई टूल्स भी दिए गए हैं जिसमें लोगो मेकर है, एआई राइटर है और एआई हीट मैप का भी ऑप्शन दिया गया है। सो आशा करता हूँ कि आज के इस वीडियो में आपने सीख लिया होगा कि कैसे आप AI website बना सकते हो, एक मिनट के अंदर डिज़ाइन कर सकते हो। बाकी सारी जो चीज़ें हैं देखिए उनको तो हमें एडिट करना ही होता है, लेकिन एक मिनट के अंदर बिना कोडिंग जाने आप website इस तरह से बना सकते हो, अपने कस्टमर्स के लिए भी बना सकते हो, खुद के लिए भी बना सकते हो। तो अगर ऐसे ही रोज़ कुछ नया आपको सीखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगले वीडियो में मिलता हूँ एक नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।